Hello everyone, you most welcome at ExamVat. Hope आप सबकी तैयारी काफ़ी बेहतर चल रही होगी। Admit कार्ड्स पे आपने डाउनलोड कर लिए होंगे। बहुत सारे स्टूडेंट्स के मन में सवाल थे कि Admit कार्ड्स में हमें जो सेल्फ डिक्लेरेशन खासकर जो कोविड को लेके भर के ले जाना उसके बारे में क्या है, Admit card कलर्ड हो या ब्लैक एंड वाइट हो, कौन सा लेके जाना है, या फिर Admit card के साथ हमें क्या क्या लेके जाना है। इस वीडियो में हम आपके सारे सवालों का जवाब देंगे। बने रहिए हमारे साथ वीडियो के अंत तक। और क्षमा चाहूँगा आपसे, एक बीच में लंबा गैप जो वीडियोस नहीं आ पाए कुछ इश्यूज़ की वजह से, लेकिन आज की वीडियो में आपका Admit card से रिलेटेड हर एक डाउट क्लियर हो जाएगा। जैसा कि आप जानते हैं कि JNU का एग्ज़ाम एनटीए करवाता है, नेशनल टेस्टिंग एजेंसी, और नेशनल टेस्टिंग एजेंसी के रूल एंड रेगुलेशन सभी exams के लिए सेम रहते हैं। मानते हैं नीट जितना टफ चेकिंग नहीं होता है, लेकिन सबसे पहली चीज़, अगर आप एग्ज़ाम सेंटर पर एग्ज़ाम देने जा रहे हैं तो आपको अपने जितने भी लाइक जो भी आपका ज्वेलरी है, चाहे वो आपका लाइक रिंग हो या फिर आपका जो भी अदर ज्वेलरीज हैं, कोई भी आप ज्वेलरी पहन के अंदर नहीं जा सकते हैं, पहली चीज़। दूसरी चीज़, आप बॉयज़ की बात करें, गर्ल्स की बात करें, जो भी बेल्ट आप यूज़ करते हैं वो बेल्ट वगैरह भी अलाउ नहीं है बिल्कुल भी। कोशिश करिए कि आप बहुत ही सिंपल लोअर टी शर्ट पहन के जाइए, या फिर आप बहुत ही सिंपल, अगर मैं कहूँ कि जो नॉर्मल कपड़े पहनते हैं आप, जिसमें ऐसा ना हो कि आपको कुछ चेंज करना पड़े वहाँ जाके, उनका ध्यान रखिएगा। दूसरी बात, Admit card कोशिश करिएगा आप लोग ब्लैक एंड वाइट ना निकलवा के कलर निकलवाएं, ज़्यादा बेनिफिशियल रहेगा। और हाँ, उसके साथ साथ आप एक फ़ोटो आपको अपने Admit card पे लगा के ले जानी है और एक फ़ोटो आपको वहाँ पे सबमिट करनी होती है, तो आपको दो फ़ोटो ले जानी है। कोशिश करिएगा सेम वो फ़ोटो लेके जाइए जो आपने अपने एप्लीकेशन फॉर्म में अटैच जो अपलोड किया था वही सेम, अगर वो सेम नहीं है तो भी चलेगा। ऐसा नहीं है कि अगर आपने दूसरा फ़ोटो अपलोड कर दिया है तो आपको वहाँ से वापस कर दिया जाएगा, ऐसा कोई इशू नहीं है। आप ट्रांसपेरेंट पानी की बोतल ले जा सकते हैं, वाटर फैसिलिटी वहाँ पे भी अवेलेबल होती है। उसके साथ साथ सेल्फ डिक्लेरेशन फॉर्म की बात है तो सेल्फ डिक्लेरेशन फॉर्म जो कोविड से रिलेटेड है, अगर आप उसमें से किसी भी सिम्टम से पीड़ित थे, अगर आप अभी ठीक हैं तो उसको क्रॉस कर दीजिए। मैं तो ये कहूँगा कि उसे पूरा क्रॉस कर दीजिए, उसमें कोई भी ऐसा जो कहीं की पार्ट नहीं है जिसे आपको फील करने की ज़रूरत है, तो नहीं भी भरेंगे तब भी कोई दिक्कत नहीं है उसमें। तो सेल्फ डिक्लेरेशन फॉर्म लेके ज़रूर जाना है। आपके फर्स्ट, किसी का फर्स्ट पेज पे आ रहा है, किसी का सेकंड पेज पे आ रहा है, तो आपको सेल्फ डिक्लेरेशन फॉर्म जो कोविड से रिलेटेड है वो ले जाना बहुत ज़रूरी है। उसके बाद दूसरी चीज़ अगर मैं बात करूँ Admit card के अलावा, आप अगर देखें चीज़ों को और अगर आप देखेंगे एग्ज़ाम के हिसाब से देखें, अब तीन घंटे का आपका टाइम है, आपका एंट्री टाइम जो दिया गया है नौ बजे तक दिया गया है, तो आप एंट्री जो है वो उस टाइम से पहले करने की कोशिश करें। इन द केस अलाउ कर भी देते हैं और कई जगह बहुत ज़्यादा स्ट्रिक्ट होते हैं तो वह अलाउ नहीं भी करते हैं, वो डिपेंड करता है कि सेंटर कैसा है। तो ये सारी चीज़ें आपको ध्यान रखना है। टाइमिंग का, आप पेन लेके मत जाइए, आपको पेन अंदर भी मिल जाएगा।
बाकी आपका Admit card के साथ एक और बता दूं क्या क्या लेके जाना है, दो फ़ोटो और एक आईडी कार्ड। उसके अलावा आपको कुछ भी साथ लेके जाने की ज़रूरत नहीं है। आप आधार कार्ड लेके जा रहे हैं, आप अपना पैन कार्ड लेके जा रहे हैं, ड्राइविंग लाइसेंस ले जा सकते हैं, आप पासपोर्ट ले जा सकते हैं, राशन कार्ड ले जा सकते हैं, या फिर अपना जो भी वोटर आईडी वगैरह है वो भी ले जा सकते हैं। तो आप स्कूल का आईडी कार्ड नहीं ले जा सकते, अपना स्कूल वगैरह का जो आईडी कार्ड रहा है या कॉलेज का रहा है वो नहीं ले जा सकते हैं। आप जो गवर्नमेंट के आईडी कार्ड्स हैं उनको आप वहाँ ले जा सकते हैं, वो बहुत कंपलसरी है। फ़ोटोकॉपी नहीं लेके जाना है। बहुत सारे स्टूडेंट क्या करते हैं, फ़ोटोकॉपी लेके जाते हैं। फ़ोटोकॉपी आपको बिल्कुल नहीं ले जाना है, सेंटर में आपको ओरिजिनल आईडी कार्ड लेके जाना है, ठीक है। और आपने डाला भी होगा एप्लीकेशन फॉर्म भरते वक्त, किसी ने आधार कार्ड डाला होगा, किसी ने आपका पैन कार्ड का नंबर डाला होगा, तो वो सारी चीज़ें आप लोग ध्यान में रखिएगा। बहुत इंपॉर्टेंट है ये जानना कि आप किस तरह से चीज़ों को मैनेज कर पा रहे हैं। एंड अगर फिर भी कहीं आपको प्रॉब्लम आ रहा है, कोई चीज़ जाननी है, तो आप हमें हमारे नंबर आपको डिस्क्रिप्शन में दिए गए हैं, उन पर आप हमें व्हाट्सएप कर सकते हैं। आपको उससे रिलेटेड जो भी इंफॉर्मेशन है वो हम आपको प्रोवाइड करवा देंगे। एंड बिल्कुल एग्ज़ाम पास में है तो घबराना नहीं है, एकदम कूल रहिए, अच्छे से तैयारी करिए। आपको कोई भी हेल्प चाहिए, अगर आपको स्टडी मटेरियल बाय करना है, अभी भी टेस्ट देने का मन है तो आप दे सकते हैं, ठीक है। एग्जाम पास में आप अपने आप को एवेल्यूट करना चाहते हैं तो कोई इशू नहीं है। आपके पास स्टडी मटेरियल अभी भी नहीं है तो आप ले सकते हैं, नो इशू। ExamVat पे अभी भी स्टडी मटेरियल वगैरह अवेलेबल है। सो गाइस, सबसे इंपॉर्टेंट है आपको वहाँ पे टाइमिंग का ध्यान रखना, साथ में अपना आईडी वगैरह लेके जाना, फ़ोटोज़ लेके जाना, और पेन वगैरह आपको वहाँ अंदर मिल जाएगा, पेपर आपको रफ वर्क के लिए वहाँ पे मिलेगा। तो बिल्कुल भी परेशान मत होइए, बहुत आराम से अपना एग्ज़ाम दीजिएगा। Admit card से रिलेटेड कोई भी प्रॉब्लम अगर आपको एग्ज़ाम से पहले है तो कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखिए। Thanks for watching this video, और वीडियो अच्छा लगा हो तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए ताकि आपको आने वाले Updates, पेपर के सॉल्यूशंस वो आपको यहाँ पे मिल सकें। Thank you again.